जाने ट्रेन चलाते समय लोको पायलट को कैसे पता चलता है सही रास्ता, कैसे चुनते हैं track. नमस्कार, मैं भारती कपासिया, स्वागत है आप सभी का N27 news में। ट्रेन से यात्रा के दौरान अक्सर हम खिड़की से बाहर का नजारा देखते हुए सफर को एंजॉय करते हैं। हालांकि क्या कभी रेलवे track को देखकर आपके मन में सवाल उठा है कि एक समान दिखने वाले track में कौन सा रास्ता सही है? ये लोको पायलट को कैसे पता चलता है? सामान्यतः एक ही लाइन में जाने वाले अलग-अलग track में किस ट्रेन पर ट्रेन को ले जाना है, ये लोको पायलट कैसे तय करता है? भारतीय रेलवे ने इसे लेकर जानकारी दी है। रेलवे ने बताया कि ट्रेन को चलाते समय कैसे ट्रेन ड्राइवर यानी लोको पायलट सही track को सेलेक्ट करता है। इसे लेकर रेलवे मंत्रालय ने एक तस्वीर भी शेयर की है किस track पर ट्रेन को आगे लेकर जाना है। बता दें, रेल मंत्रालय ने अपने एक ट्वीट में बताया कि अगर सामने एक से ज्यादा track है तो लोको पायलट को किस track पर जाना चाहिए, इसकी जानकारी होम सिग्नल से मिलती है। यह सिग्नल ही बताता है कि लोको पायलट को किस track पर ट्रेन को आगे लेकर जाना है और किस ट्रेन के लिए कौन सा track तय किया गया है। होम सिग्नल से मिलती है मदद। जी हाँ, होम सिग्नल के जरिए लोको पायलट को ट्रेन को सही track पर लेकर जाने में काफी मदद मिलती है। जिस जगह पर कोई track एक से ज्यादा भाग में बट रहा हो तो सिग्नल 300 मीटर पहले लगाया जाता है। लोको पायलट को सही track बताने के साथ ही ये उसे ट्रेन को सुरक्षित स्टेशन पर लेकर आने के लिए भी सिग्नल देता है। सभी ट्रेन में होते हैं दो लोको पायलट। जी हाँ, गौरतलब है कि सभी ट्रेन में हमेशा दो ड्राइवर होते हैं, जिसमें एक लोको पायलट और दूसरा असिस्टेंट लोको पायलट होता है। ऐसे में अगर मेन लोको पायलट को नींद आने लगे तो दूसरा असिस्टेंट लोको पायलट ट्रेन की कमान अपने हाथ में ले लेता है। अगर कोई इमरजेंसी हो तो वह मेन लोको पायलट को जगा देता है। अगर मेन लोको पायलट की तबीयत खराब भी हो जाए तो असिस्टेंट लोको पायलट ट्रेन की कमान अपने हाथ में लेकर उसे अगले स्टेशन तक ले जाता है, जहां कोई दूसरी व्यवस्था की जाती है। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए N27 news.
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।